कि आई ये पेपर सालिशन की दर्वू करते हैं हमारा पहला कुश्चन दिखिए दा पुलिस सिफ्टेड दा कोल ब्लडेड मेंडर विद ब्रीमफुल रेक्टिचूड पहले एक्स आनोलेश में चलते हम सबसे पहला है सिफ्टेड का मतलब होता है सिफ्टी कर लीजिए आप स नमबर दो पहें कोल ब्लडेड मेंडर काफी बार रोटेट हो चुका है सोची समझी गई हत्या को वैल प्लान मेंडर को कहते हैं कोल ब्लडेड मेंडर थर्ड है आपका ब्रिम्फुल रेक्टिट्यूट यानि पूरी इमांदारी इमांदारी को रेक्टिट्यूट बोलेंगे ओनेस्टी का सिमिलर वर्ड है ब्रिम्फुल का मतलब है कम्प्लीट एक उन्फिडेट के साथ आएगा ये करीज के साथ आएगा एक अच्छा वर्ड है पूरी मांदारी फिर वर्ड पर आएए यहां पर जो है एक्टिव का सेंटेंस है और वर्ड की थर्ड फोम है इसलिए आंसर में आएगा भूत काल की संभावना माइट हैव माइट हैव सिफ्टेड आएगा कि पुलीस इस सोची समझी के हित्या की जाच कर चुकी होगी यहां पर माइट हैव आएगा माइट हैव का यूज एक बार एपीट रलीजे दिमाग में भूत काल की हलकी संभावना के लिए जो मोर्ल काम दे आएगा वो माइट हैव कहलाएगा माइट हैव सिफ्टेड आएगा अंसर नंबर A is the right answer केलियर पहला कुशन दा पुलिस माइट हैव सिफ्टेड इस कोल ब्लडेड मर्डर विद ब्रिम्पूल रैक्टिचूड पुलिस इस सोची समझी के हित्या की जाच कर चुकी होगी पुरी इमाद्दारी के साथ माइट हैव क्यों आया क्योंकि वर्थ की थड़कों में हल्की सम्मावना के लिए जो मोडन हमारे पास आएगा उसका नाम होगा माइट हैव सिफ्ट यानि जाच करना हमारी बालती जब पूरी भर जाती है पानी से और वो छलकती है पाली उपर से जाता है उसी को ब्रिम्फुल कहते हैं बड़ा अच्छा एग्जेक्टिव है दूसरे पर आईए इस पूरियस गी किसको कहते हैं नकली घी दूसरा कुछ शर्गी एक्स्ट्रा नोलेज सबसे पहले इस पूरियस ये जनरली घी के साथ आता है या शराब के साथ आता है जनरली जब आप अड़ाटेटेड अलग होगा इस पूरियस घी नकली घी एक विलावड नी आएगा तो बड़ कुछ होर आएगा और नकली आएगा तो बड़ कुछ होर आएगा हूच का मतलब कुछ दी लगाना इसमें हूच का मतलब नकली शराब जो मैथिल एलकोल होता है वो नकली शराब होती है वो हूच कहलाती है जिसको पीने से काफे लोग मर जाते हैं तो हूच कहलाती है कोशन नमबर टू के चाहरे हैं आप कल्पिट आपको पता है अपराधी को कहते हैं कल्पिट अपराधी कल्पिट कहते हैं अपराधी को तीसरा वर्ड और चोथा जा रहा है आपका आपको mind have use दीघर सकते वर्प की थरफोई आएगी could have use दीख सकते वर्प की थरफोई आएगी would have नहीं आएगा तो might is the right answer इसका जो answer आएगा माइट आएगा हल्की सैंभावना के लिए सम्भावना तो है लेकिन हल्की है answer इसका might होगा be is the right answer क्योंकि could have, would have, should have के साथ वर्प की थर्फों रोटेशन पे आती है माइट का यूज मनी वर रिपेट करिए हल्की सम्भावना के लिए जो बॉर्डल काम में आएगा वर्तमान में वो माइट कहलाएगा B is the right answer चलें आगे The price of petrol hike due to soaring population hike का वत्लब होता है प्राइस हमेशा hike होती है प्राइस जब भी बढ़ेगा increase वर्ड नहीं आता है प्राइस हमेशा hike होती है बढ़ना और यह दिए कम होती है तो सही वर्ड में slash आता है slash का मतलब price का कम होना प्राइस यह दिए कम होती है तो वर्ड slash आता है बढ़ती है तो हाई काता है इनकी जो डिक्रीज वर्ड यहां पर नहीं आएगा प्राइस हाई क्यानी बढ़ना स्लेश अली कम होना सौरिंग पॉपुलेशन बढ़ती जनसंख्या सौरिंग यानी बढ़ता हुआ सौरिंग पॉपुलेशन बरती जन्संच्या प्रजेंट पार्टिस्पिल यूज़ किया बरती जल्संच्या सौरी क्या है grammar की language में present participle है और काम क्या करता है काम करता है आपके एक्जेक्टिव का यह जो है काम करता है विशेशन का जो हुआ हमारा second grammar का topic होगा एक्जेक्टिव का काम करता है किसी भी नाउन की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि वर्प की थर्फोंब और पैस्वी में आए ऐसा कौनसा अंसर है ए री हो सकता एक ऐसा अंसर जो पैस्वी में भी आए और आपका जिसे कहते हैं पैस्वी वो इसका आंसर रोना विल है टूबी बविश्यकाल की मजबूरी करना पड़ेगा यह इसको देख यह आप क्या कि वो आगे बात करेंगे पैसे वह इसमें. तो we'll have to be क्यों आया क्योंकि आंसर पैसिव का है कौन बनाएगा पता नहीं है प्राइस को बनाना पढ़ेगा किसके द्वारा यह हमें पता नहीं है तो आंसर बहुत टैक्टिकल है आपका A आंसर ली हो सकता C answer नहीं हो सकता D answer नहीं हो सकता क्योंकि D active में है passive का A की answer है We will have to be third form is the right answer Answer number B भूत काल की मजबूरी will have to be के साथ या will have to के साथ answer आएगा मुझे एक mobile खरीदना पढ़ेगा I will have to purchase a mobile और एक mobile खरीदना पढ़ेगा A mobile will have to be purchased by me, by you इससे कोई फरक नहीं पढ़ता This decomposed corpse identified due to death darkness decomposed corpse सडी गली लाश decomposed है चार दिन पुरानी है decomposed corpse अभी चार दिन पुरानी है तो natural सी बात है सडी गली लाश सडी गली लाश को कहते है decomposed corpse जब आपने इसे चार दिन पुरानी कह दिया पास दिन पुरानी कह दिया तो ये दुर्गद जरूर देगी तो दुर्गद के लिए फर्मुला करें एन एसस काम में आएगा दुर्गद दुर्गद ये वर्म का काम भी करता है लोई संथ, स्टिंग और स्टैंच खुश्मु का अलगवर्ड आएगा दुर्गद का अलगवर्ड आएगा डैंस डाकनेस बहुत घना दे रहा है बहुत ज़्यादा हंदेरा है डैंस का मतलब घना डैंस का मतलब घना बहुत ज़्यादा हंदेरे को बोलेगे डैंस डाकनेस कुशन जा रहा है पैसी वो इसमें आंसर लेगा A, could not be A, क्लाश को पैचाना ना जा सका, could not be आपका थड़ फर्म में आएगा कुण का यूज का मोता है, भूत काल में कोई भी काम, कोई भी एबिलिटी या कैपेसिटी हम शो ना कर सके हम कोई भी अगरे जी ना बोल सके, could not be बे जाएगा, अगरे जी बोल सके, could not be बे जाएगा और भूत काल में कोई भी काम आप ना कर पाए, could not be में बर्की थड़ फर्म यहां पर कुड़ोन भी थर्णफों क्यों आया वाक्ये पैसी वो इसमें है वाक्ये को पैसी वो इसमें लेके जाना है वाक्य जो है पैसी वो इसमें जाएगा वन की थर्णफों के साथ चली आंसर के आया A is the right answer नेसेंट पॉलिसी इंप्लिमेंटेट टू इरेज अब्जिमल पॉवर्टी नेसेंट का मतलब होती है नई जितनी भी नई पॉलिसी आईगी नया कानून आएगा वो नेसेंट आएगा नेसेंट ड्यू का सिमिलर वर्ड है नेसेंट आपका जो कुश्चन है वो कहें बैसोरी वो नैसेंट, नैसेंट का mतलब نया policy हो सकती है, कानून हो सकता है policy मैंने आपको बता रखी है हमे 새ग में इंप्लिमेंट होती है implement यानी लागू होना policy हमेशा implement होती है आपका erase करने के लिए erase का मतलब होता है समाप्त करना erase यानी मिटाना ये भी बहुत अच्छे वर लेगा erase यानी मिटाना क्या मिटाना है आपको abzimal poverty अथा गरीबी abzimal poverty अथा गरीबी walk-up के साथ grammar का खेल के लेगी हम बहुत अच्छा 15 questions की तेयरी है हमारी 15 questions आउट और 15 questions अभी करना है हर आल में implement लागू करना लागू होना पॉलिस हमिशा implement होती है कानूर हमिशा impose होता है पेरेज मिटाना abzimal poverty अथा गरीबी हो गया हमारा extra काम आईए कोश्चन पर ना नेसेन पॉलिसी इस implemented वर्प की थर्फों में जो 20 COD के साथ नहीं आ सकती sentence जा रहा है पैसे वो इसमें can be implemented लागू हो सकती है की जा सकती है can be implemented can be के साथ वर्प की थर्फों आएगी क्योंकि sentence पैसे वो इसमें जाने का रूत्वा रख रहा है वो आपसे पैसे वो इसका आंसर जाता है एक्टिवो इसका आंसर हो दी सकता है क्योंकि नहीं पॉलिसी लागू की जा सकती है किसके द्वारा हमें पता नहीं है तो sentence को अट्लिबेटली पैसे के बोर्ड बे जाना पड़ेगा can be implemented is the right answer answer नबर ए दिया और बर गए आगे the police collect vital clues to corroborate this blame vital clues vital का मतलब होता है vital vital का मतलब होता है ये generally clues के साथ ही आता है और दूसरा word है corroborate ये बड़ा शांदार word है आपके CRPC में भी आता है corroborate आपके कभी ध्यान से पढ़ा हो corroborate का मतलब होता है pushटी करना pushटी करने को corroborate कहते है जिसका दूर्मल सा बड़ है uphold uphold भी pushटी करना जब शेशन जब किसी को फांसी की सजा देता है तो हाई कोर्ट उसको corroborate करता है उसको uphold करता है कौर सा section है वो आप पताल लेना जब शेशन कोर्ट किसी को फांसी की सजा देता है पहाई कोड उसको करोरेट करता है वर्तमान काल का मोडल है, हिंदी मतलब है करना ही चाहिए दाव पुलिस मस्ट किलेक्ट वाइटल एविडेंसज तू करोबरेट बलेम करोबरेट का मतलब होगा पुष्टी करना, बड़ाच्छा बड Rights Upress Latin मतलब होगा पुष्टी करना वाइटल का सिमिलर वर्ड है, वाइटल होगा महत्वपूर्ण जो जनरली क्लियूज के साथ आएगा A is the right answer चले आगे 7 पर आईए दा इमेच्वर यूथ वेरिंग टॉम दियर बुलजाई डेव आइडे जू टू इंटरनेट वीर एक अच्छा वर्ड है वीर डबली आर्ड इसको यूज करेंगे ऐसे में वीर वीर किसका सिमिलर वर्ड है वीर सिमिलर वर्ड है डाइवर्ट का वीर यानि आपका पत्वरस्ट हो जाना गुम्रा होना गुम्रा होने को कहते हैं वीर अपनी direction चीज़ के च्टू को जो कहते हैं वीर, गुंबरा होना वीर कहलाएगा, बुल्जाई, लक्ष कहलाएगा, बुल्जाई आपका लक्ष है, आपका center point है बुल्जाई, वीर का मतलब diver होना जो आजकल के युवा हो रहे हैं, आजकल के immature युवा, वीर हो रहें, डाइवर्ट हो रहें, लक्ष का कुछ और, कलस संगत में पढ़ गए, डाइवर्ट हो गए, कई और, तो वीर और डाइवर्ट का मतलब होगा, दिशा भ्रभित हो जाना, गुबरा होना, और बुल्जाई कहलाएगा लक्ष, वीर, काई के कारण, इंटरनेट के काराण, अब आ रहा है आपका डे बाइडे, डे बाइडे, ग्रेमर में जा रहा है, डे बाइडे कहता है, रूम नंबर सेकेंड, डे बाइडे आपसे उब्बीत करता है, रूम नंबर सेकेंड, यानि इसमर, प्लस, बीफोर वाला कोई आंसर आपको फाइड आउट करना है यहाँ पर youth है, youth के साथ हमिशा plural work आती है आर आएगा, is रही आएगा the youth हो गया, the poor हो गया, the blind हो गया, the old हो गया, the rich हो गया सब के साथ plural वर आएगी, grammar का इस रूल है, जो वक्त आने में discuss करेगे ये अक्टिव में है यूथ हो रहे हैं आपके यूवर डाइवर्ट हो रहे हैं अक्टिव वो इसमें से आ रा गया किसके कारण ने बाइडे के कारण इस ने फसा रखा है इसने एक रैमर को यूटर्ण दे रखाएगी, यह आगया, सैकेंड रूम, सैकेंड रूम आगया, इसमार वी फोर, यूथ के साथ बहुँ बचन आएगा या सिंगूलर, तो पूर के साथ, यूथ के साथ, इनके साथ हमेशा प्लियूरल वर्म आती है, क्योंकि पूरी इसमार विश लेटली ड्यू टू दियर इंटिमिडेशन, इसमार विश किसी ओ याद हो, तो मतलब बताइए, इसमार विश बिश बिश गादावेने बटल की फड़ियों को और चीलने को बोलेगे, इसमार विश का मतलब होता है, राज खोल देना, कोई भी सिक्रेट को रि इंटिमिडेशन, इंटिमिडेशन कहते हैं धमकी को, फ्रेट का सिबिलर वर्ड है इंटिमिडेशन, इसलिए काफ़ी जगा आपको इंटिमिडेट वर्ड मिलेगा ही मिलेगा, इंटिमिडेशन कहते हैं धमकी को, इसमार विश कहते हैं राज खोल ले को, विश कहते हैं फल मतलब होगा अभी अभी इसका देरी से कोई लेना देना नहीं है Lately का मतलब होगा अभी अभी इसका देरी से कोई लेना देना नहीं है Has Elm के साथ वर्पी थर्फों find out कर ली है They have V is the right answer They have spill the base lately due to their intimidation हमारी दमकी के कारण उन्होंने अभी अभी राज खोल दिया है यहाँ पर Lately के कारण present perfect आएगा है जैव के साथ वक्ती थर्ड फोम आए किलियर चलें आगे लेट लेगो बह्मान बनाएए बाई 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 करिए एट पर आईए नाइट पर आईए I can find a star in a stephy room I can find a star in a stephy room कनफाइड छेवर ले रहा है वैसे तो किसी को कैद करना कनफाइड का मतलब होगा किसी को कैद करना ये भी छेवर्ण पर है अकेला नहीं है कैद करने को बोलते हैं कनफाइड क्या क्या किया गया star S-T-A-R-E-V-E भूके रखना किसी को रोठी दी देना भूका रखना star कहलाएगा एक एक बहुत इम्पोर्टेंट नहीं आने वाले वक्त के लिए आप सोचे स्की क्या इम्पोर्टन्स है एम्पोर्टन्स होगा है स्की लेगी देना वापना इर्ड है तो कर्भाइड होता है कहना star होता है भूगा रखना कहा स्टैफि रूम स्टेफी रूम से भी दोस्ती करवा देता हूँ जिसके उजालदान और खिर्किय ना हो वो स्टेफी रूम कहलाता है यानि कोटडी इसलिए जितने भी आपके नर्टोरियस क्रिमिनल होते हैं आपके जिसे कहते हैं क्या बोलते हैं ये टेरिरिस्ट होते हैं साल जिसको बोलते हैं, वो स्टैफी रूम भी होता है, उसमें कोई उजालदान ली होता है, कोई खिर्की रही होती के विलिक दर्वाजा होता है, वो भी चोरों के डर से, क्योंकि पहले चोरियां हुआ करती थी, तो स्टैफी रूम का प्रिचलन हुआ करता था, वो स्टैफी रूम क्यालाता है, कनफाइन कैद करना, स्टार भूका रखना, आईए सेटेस को समस्ते हैं, सेटेस आप से पैसिव हो इसमें जाना चाता है, कि मुझे कैद किया गया था और भुका रखना गया था एक कोटरी में, तो यहाँ पर हैंडबीर के अलावा कोई पैसिव आपके पास नहीं है, हैंडबीर के अलावा कोई भी पैसिव आपके पास नहीं है, इसलिए हैंडबीर प्लस वर्प की थरफों में आपका आंसर होगा, सेंटेस को समझना की यह भूखा रखना किसको रखा गया था एक फॉर्मुला बढ़ा देता हूं मैं, यह रखा गया था, सी एल एस को, चद्दुला शर्मा को भूखा रखा गया, भूखा रखना किसे को रोठी भी ना देना, क्लैम, दूसरा लीव ओन एयर, यह हमारे पेरेंस यूज करते हैं सब्सक्राइब इस्टार्वेशन सूवालिया में बहुच ज्याधा है अफ्रीकन निशों में स्टार्वेशन बहुच ज्यादा हैं वह अपर दोवकत का टूस पारी भी भी थे अवISTर नहींद नहीं है दोवकत की रोठी रही हैं पेट पर खाना नहीं ए तो आपने हैर्वीन आंसर दिया आप इसको पैसी वोइस में लेके गए क्योंकि हैर्वीन आपका सही आंसर है आपने इसको पैसी वोइस में गुबाया क्योंकि पैसी वोइस में जाने में समझदारी है एक्टिव का सेंटेस ही नहीं है आईए my stingy father my pocket money due to his miserness my stingy father stingy बोलते हैं कज्जूस को कज्जूस को stingy का जाएगा stingy का मतलब कज्जूस कज्जूस को stingy का जाएगा दूसरा word है miserness यह ऐसे noun काम कर रही है miserness कज्जूसी miserness कज्जूसी stingy कज्जूस stingy adjective है miserness आपका noun है अब यह क्या करने हैं इनको कम करना है अजार उपए देते थे बेटे को इसमार 800 ही देगे तो word आएगा कर्टेल कर्टेल का मतलब है कम करना कर्टेल का मतलब होता है कटोती करना पहले देते थे दो जार उपए परमान इसमार थोड़ा पैसा ली आया इसमार देगे इसको हजार उपए हजार उपए को कर्टेल कर दिया हजार उपए को कर्टेल कर दिया कम कर दिया आपके मार्स आने वाले थे 60 किसे दिए 40 नबबार कर्टेल कर दिया 20 मार्क्स को हर मेंने हम पैट्रोल 30 लेटर यूज करते हैं इसमार 20 लेटर यूज करेंगे कर्टेल कर दिया कम कर दिया इस ठीकी कज्जूस माईजानेस कज्जुसी कर्टेल कम करना कटोती करना आपके oil consumption हो सकता है आपका electricity consumption हो सकता है कम करना पहले 500 unit यूज़ करते थे इस बार बज़र थोड़ा ज़्यादा हो गया थोड़ा सा cooler AC बंद करके चलते हैं 400 का ही यूज़ करेंगे 400 unit को तो answer जाएगा यहाँ पर B answer D हो सकता क्योंकि पैसी होए C answer D हो सकता क्योंकि पैसी होए D answer D हो सकता क्योंकि पैसी होए तो यहाँ पर will be curtailing आएगा क्या answer आएगा will be curtailing vital इसका जिसे कहते हैं किसका हाँ कटोधी करने तो active का sentence है आदरी जिसे कहते हैं कि active का sentence है active का sentence है तो आपका जिसे कहते हैं जाना पड़ेगा इसमें तो देखिए आप इस टीगी कज्जूस pocket money को curtail करना है यहाँ पर answer active का sentence है will be curtailing कोन से टेंस भी लिखा गया कोन से टेंस भी लिखा गया will be curtailing बता ही आप will be curtailing कोन से टेंस में लिखा गया आपके टेंस में आया तो आपका future continuous में आएगा कटोती कर रहा होगा will be curtailing answer आएगा active का sentence है तो पैसिव वो इसमें जाना ही नहीं है active का sentence है पैसिव में जाना ही नहीं है वापस आईए answer नबर ये दिया और बड़े 11 की तरफ I overring the year talks while he pipping through the year shady activities बहुत अच्छे वर्ड पहली वार आपका और इंका आमना सामना हो रहा है over here क्या मतलब होगा over here का किसी की बात को छिपकर सुनना जैसा फिल्मों में देखा है आपने over here over here का मतलब होगा किसी की बात को ध्यान से सुनना ध्यान से सुनना over here कहलाएगा और दूसरा है आपका peep throw peep throw का क्या मतलब होगा किसी की activities को छिपकर देखना दोनों को important कर लो छिपकर देखना keyhole में से खरकी में से peep throw फिल्बों भी यह सीर होता है काफी जिगन होता है over here किसी की बात कुछ दिवार के पीछे है over here कर रहा है peep throw छिपकर देखना छिपकर देखने को peep throw कहते हैं और shady activities shady का मतलब होता है मैं तो आपका संधिक्द shady activities होगा संधिक्द online friends आपकी query का जवाब देते हैं लेकिन क्लास के बाद एक एक query आप यह से पूछ सकते हैं डायरेक्ट लेकिन क्लास के बाद देते हैं ताई क्लास हमारी continuity में disturb ना हो shady सद्धित को कहते है peep throw छिपकर देखना कहते है over here किसी की बात को अध्यान से नहीं चिपकर सुनना होता है किसी की बात को चिपकर सुनना को चिपकर सुनना कोई दरवाजे के पीछे दिवार के पीछे कान लगा रखा है वो आपका over here कहलाएगा peep throw चिपकर देखना और shady activities संदिक्द गतिविधिया shady activities आईए वापस question पर आते है question आपस क्या चाता है I अब यहाँ पर while दे रखा है while ने आपको साफ साफ कह रखा है जब मैं as a conjunction use करूँ तो मेरा left में भी room number 6 आएगा right में भी room number 6 आएगा नहीं left में भी या तो वाजवर plus वाजवर plus V4 आएगा और मेरे right में भी वाजवर plus V4 आएगा इधर भी आईए जी उधर भी आईए जी लगाए इस रोल को question में I watch over hearing the year talks मैं उनकी बाते चिपकर सुण रहा था while he watch pipping through the year shady activity जबकि उनकी सद्दिक्द करती उनको चिपकर देख रहा था over hear और peep throw clear चिपकर देखना जैसे खिरकी में से की होल में से peep throw और crime criminal उसमें बहुत आते हैं over hear किसी की बात को ध्यान से चिपकर सुणना दरवाजे के पीछे दिवार के पीछे उसको पता नहीं है उससे कहते हैं over hear peep throw चिपकर देखना और इससे connectivity एक word और देता था हूँ चिपकर गोली चलाना जो इद्रागानी पे चलाई थी पेड़ के पीछे से उसे कहते है स्नाइप स्नाइप का मतलब होता है चिपकर गोली चलाना एक तो सामे से चलेगा तब तो शोट करेगा और पेड़ के पीछे से चटान के पीछे से वो चला रहा है तो स्नाइप करेगा इस एक one-one में सब कुछ आ गया गोली वगरा सब कुछ आ गया इसमें कुछ नहीं लगाना पड़ता है इद्रा गांदी पर जो वार हुआ था वो स्नाइपर था क्योंकि वो पेड़ के पीछे थे तो स्नाइप का मतलब चिपकर गोली चलाना और शूट होगा आपने सामने आजा तो शूट आएगा ही आएगा उसमें क्या दिक्कत है जैसा के फिल्मों भी देखा होगा बिल्डिंग के उपर से वो गोली चला रहा है उसको पता नहीं है वो उस पे दुर्विर भी लगा रकी है तो दुर्विर वाला जो करिकरम होता है वो स्नाइप ही होता है उसको पता नहीं है पर बोली चलेगी तो आप प्ली 11 ले वाज कहा और second ले वाज कहा वाइल के कारण मैं उनकी बातों को छिपकर सुनना था जबकि वो सदिक्द कतिवीदियों को छिपकर देख रहा था वी इस दा राइट आंसर यू एस्टीब यू और सिनाई पेरेंट्स दे हैड चैरिस्ट्यू एस्टीब का मतलब होता है संबान करना किसी का आधर करना मिलेजगाओं के हीरों को याद कर लीजिए एस्टीब का मतलब होगा आधर करना किसका आधर करवाना है सिनाईल पेरेंट्स का सिनाईल का मतलब व्रद व्रद माबाप को बोलेंगे सिनाईल और यदि सेवा करवानी है तो वर्ड कर देना रिपोस सेवा वर्ड आ जाये तो वर्ड होगा रिपोस सेवा करना बुरे माबाप का सम्मान करेंगे तो एस्टीम और सेवा करेंगे तो रिपोस तोड़ा सा डिफरेंज है खाद डिफरेंज नहीं है सेवा करी ना करें कम से कर बुरे आदमियों का रिपोस एस्टीम तो करना पड़ेगा यदि बुरे आदमी की सेवा करने तो वर रिपोस आएगा और उनका सम्मान करने तो वर एस्टीम आएगा अब आपसे मोडल की चाह रखता ये मोडल कहता है नहतिक्ता का भाव है तो ओटू के अलावा कोई आशर होगा ही नहीं ओटू का मतलब है चाहिए लेकर लेकर्टा वाले बाधियों में और तू के साथ नातिक्ता का भाव और तू के साथ moral words चाहिए ओटू का similar word आएगा अंसर दी दी या और बढ़ने phrases की तरह बंड यूर फिंगर आपके पास 20 लाग रुपे थे 20 लाग आपने लगा दिये शेयर मार्केट में सारा का सारा नुकसान हो गया, नुकसान हो गया कुछ भी नहीं बचा, खताब जीरो लेवल पे हैं आप, तो उसे कहते हैं बंड यूर फिंगर अपना आर्थिक नुकसान आर्थिक नुकसान करवा लेना आर्थिक नुकसान करवाना या हो जाना कोई भी शेयर मार्केट में पैसा लगा दिया सक्टे में पैसा लगा दिया सक्टे और कुछ भी दिवचा बिल्कुल खतम हो गया हमारा तो जो सोच आ था उसके अकोडिक नहीं हुआ तो बर्ड योर फिंगर को याद रखना इस फिंगर को याद रखना थबी काम आएगा थबी हमारी इंगलिश में काम आएगा कैसे वक्त बताएगा आज फिंगर काम में आ रही है पाम काम में आई गई, हैंड काम में आई गया, अल्बो काम में आई गई बाड़ी और फिंगर अपना रुक्साद करवा लेना आंसर नमबर जाएगा बी के पास फेस एकोनोमिकल लॉस अपना अर्फिक रुक्साद करवाना फेस एकोनोमिकल लॉस ओन्लाइन फैर जितनी भी क्वेरी एक खटिकल लेना मेरे से कॉटेक्ट करें अगर के हर क्वेरी का आप जो है आंसर फाइंड आउट करेंगे मेरे से पस्वली कॉटेक्ट करेंगे लगना खुछ भी दिये दिमाग में पे ओन डेल का मतलब मोबाइल लेने के दोड़ों को एक साथ ही कनेक्ट कर दो यदि मोबाइल कैश में लिया है बिल्कुल पैसे चुका दिये तो पे ओन डेल है नगत में लेना मोबाइल को देख लो अपने अपने मोबाइल को यदि मोबाइल आपनी कैश में लिया है तो पे और यह आप किस्तों भी ले रखा है तो पे ऊंप का मतलब होगा उधार पढ़ लेना कार अभीशा प्योंकफ होती है तो चाहितों भी लें सकते हैं कार अभीशा पे उनकफ होती है और मोबाइल नेयो लें लाप्तूप लेता है लाइन कार या कोई मकार जब लोन पे ले रहे हैं तो उसे लोन पे लेते हैं ताकि इंक प्रेक्स अभी चक्कर ना पड़े उसे पे ओन कफ कहते हैं कफ इसको कहते हैं जो हमारे सिलिव का आखरी पार्ट होता है ये कफ कहलाता है और नेल हमारी ये वाले नेल नोटों को जब गिरते हैं तो नेल बहुत काम में आते हैं तो पे-on-neil कोई भी चीज कैश में ले लेना और पे-on-कफ कोई भी चीज उधार में लेना कफ कहते हैं इसको और उसको कहते हैं आपका पे-on-neil दोनों को connect कर दीजिए पहला फिप्तीड का आंसर होगा, a, on credit और प्रोटीड का आंसर होगा, is the right answer, clear爱 condition, ख nationally अर्माद दो बर्या वो ले गया हो मारकर, शुरू करें आज का अगला सेग्मेंट नीचे से लिए अच्छे मारकर बहुत इस बढ़िया चलते हूं आज हम ले रहे हैं सेक्टर नंबर सी की तरफ अब तक हम आर्थिक रुकसान करवाना आपने 20 लाग रुपए थे सट्टे में लगा दी आपने आपका सब्सक्राइब बयाद सब्सक्राइब कैसी में ले Android लुषार ये लck Nazi ऐस्टर्ण केट में इसरोफिक पड़ेगी पड़ेगी है वारे टेस्क पेपर में आज का जो पहला टोपिक है वह मैं ले रहा हूँ का ज़क्षन जिसको पूरी रेत भी कहते हैं जो लिखने में भी काम आएगा और हमारे उप्जेक्टिक का दो पार्ट है एक पीओ का पार्ट है इसके विना रिटर्न संबवाव नहीं ही है mathematical अंदाज में पूरी grammar पढ़नी है रटना कुछ भी नहीं है चुकडों में पढ़ना है एक साथ नहीं पढ़ना with mathematical approach पढ़ना है देखिए इसको कहते हैं सयोजक क्योंकि ये दो वाक्यों को जोड़ता है connector भी कहते हैं इसको coordinate, subordinate भी कहते हैं connector भी कहते हैं और हिद्दी में कहते हैं सयोजक सयोजक का मतलब होगा दो वाक्यों को जोड़ने वाला जो वर्ड है दो वाक्यों को connect करता है वो conjunction कहलाता है वो आपका relative pronoun भी कहलाएगा लेकिन इसको relative pronoun को भी conjunction कहते हैं जो अब आरा कल पढ़ेगे आज देखिए पहला conjunction क्या आ रहा है बहुत अच्छे से पहला conjunction आ रहा है unless बिल्कुल mathematical way में पढ़ना है इसका अर्थ होता है जब तक नहीं इसका अर्थ क्या होगा जब तक नहीं जब तक नहीं इसका अर्थ होगा यह सबसे ज़्यादे use होता है क्या हुआ प्रीवे भी है ना लिखने में काम आएगा प्रीवे ते कुष्ण आएगा वो चीज़ है प्रीवे भी आपका यह आ रहा है आपके आज इसका पार्थ है जब तक नहीं जब तक नहीं इसका अर्थ है पहली बात दूसरा इसका grammatical power क्या है दो वाक्यों को जोड़ेगा unless का मतलब होगा जब तक नहीं तो इसका grammatical power क्या है वो देखिए वागा इसका इसके वाक्य में यह दो चीज़ या रखना है इसके वाक्य में कभी भी will या not नहीं आएगा will या not नहीं आएगा ना तो will आएगा ना note आएगा पहली बात किसी के वाक्य में इसके बाद वाक्य में इसके बाद वाक्य में बाद वाक्य में simple present लिखा जाएगा यानि V1 V5 वही पुरानी कहानी simple present यानि V1 और V5 का यूज़ होगा V5 का प्रियोग होगा note नहीं आएगा note वाला option दिमाग में से निकाल देना unless का मतलब होगा है जब तक नहीं ये किसी शर्त के लिए आता है ये किसी शर्त के लिए प्रियोगत होगा कोई भी शर्त आप पास लिए होगे जब तक आप नहीं पड़ोगे जब तक आप नहीं पड़ोगे पास कैसे होगे ये किसी शर्त के लिए आता है और इसी का भाई है जिसमें सेव कहानी लागू होगी उसका नाम है अंटिल के दोनों को साथ ही पढ़ना है आपको अंटिल लेकिन ये आता ह है समय की शर्ट के लिए एक आदे बार के में आता है समय की शर्ट के लिए इसका प्रियोग होगा पहले दो कर्जेक्शन आच्छे कर्जेक्शन पढ़ेंगे टिप्स वार्ट समय की शर्ट के लिए इसका प्रियोग होगा आज कर दो पॉइंट पहले नमबर पर दिमाद में प्रेंट कर लो फिर इस पर गेम खेलते हैं फिर मैं आपको एक्सरसाइज दूगा गर से वो आपको कप्लीट कर दी है इस सी पर आज आप मुझे पढ़ाएंगे क्या रथ है कौन सा टेंस है मैं आपको दहीं चीज पढ़ाओंगा आप मुझे पुरानी चीज पढ़ाएंगे अन्लेस और अंटिल का गेम खेलने जा रहे हैं हम कुछ अच्छे प्रजेंटेशन के साथ आपको फाइंड आउट करना है कौन सा टेंस चल रहा है आप बताएंगे आज आप पढ़ेंगे जो हमने अब तक पढ़ा टेंस, बॉडल, ग्रेमर उन सब का रोटेशन एक बार फिर उसका रोटेशन होगा और इसका इंट्रोडेक्शन होगा पहले दो मेहमान आया आपसे अन्लेस और अंटिल से मिलने ये रहते हैं कंजेक्शन के गाउँ में का में रहते हैं क्या जीपी है आज का टॉपिक यही पूरा करेंगे घर पे दी ले जाने देंगे आपने पढ़ लिया अन्लेस और अंटिल की काली के लिए अल्लेस और अंटिल का मतलब हिद्धी मतलब होगा जब तक नहीं पहली बात इसके बाद वाले बात में ना दूसर कि इन दोनों के बाद वाले बाके में सिंपल प्रियोग वागा तो वीवन आएगा यह भी फाइगा अन्लेस किसी शर्थ के लिए आता है 99 इसका यूज होता है और अंटिल आता है समय की शर्थ के लिए कोई भी मैं आपका इंतिजार करूंगा जब तक आप वापस नहीं आ ना देखनी की पर्विशन है मैं सेंडेस लिख रहा हूँ पिरको समझाते है चलिए आप ग्रैमर का हाई वो कैप का हाई पहले वाले वाक्या से कोई लेना देना नहीं है आपका उसमें क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा उससे कोई आपकी जीपी नहीं है कि आप मुझे सम्झाएंगे कुर सा टेंस है क्या यूज हो रहा है देखते हैं I will not comply with your orders comply with का क्या मतलब है बोलते चलो पालन करना कॉप्प्लाय वित फ्रेजल वर्भ है क्या मतलब है पालन करना कॉप्लाय वित की सिमिलर फ्रेज बताओ फटाफट जल्दी अब हमारा प्रेजेटिशन दोर चालो गया अबाइड बाइड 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 गर्वी से सूने हो गए गया अबाइड बाइड मैं आपके आदेशों की पालना नहीं करूंगा ग्रीस पाम जल्दी बताओ मुठी गरम करना पूरे सेंटेस का क्या मतलब हुआ अनलेस क्या है कंजेक्शन क्या कहता है मेरे बाइड वाले वाक्ये में ना तो विल आएगा ना नोट आएगा नोट नहीं आएगा आपका वाक्य प्रिजेंट इडेफिनेट में लिखा गया है और अर्थ क्या होगा सुन मैं तुम्हारे आदेशों की पालना नहीं करूगा जब तक तुम मेरी मुठी गरम नहीं करोगे अनलेस में नोट क्यों नहीं आया क्योंकि खुदी ही नकारात्मत है आईए सेकेड अनलेस का यूज चल रहा है देखिए आप समझ में आ रहा है पूरी इतनी लिखने की करें ला एक पहले वाले बाख्य से कोई मतलब नहीं है आपका आजाओ दोस्तों करते हैं इसका पोस्ट्मार्टम प्रॉप का मतलब जाच करना पोल ब्लेडर मडर सोची सब्जी गई हत्या grammar का point unless इंस्टेक्ट का मतलब निर्देशित करना कैसे से करना है इस्टरनली और स्टिकली सकताई से क्या है grammar मिन को क्या बोलेंगे सकताई से यानि कठोड़ता से ये adverb है ये क्या है एड़व है एल वाई आते ही एड़व हो गया आजाई है unless के पास आजगा टोपी यहीं किलियर होगा अगर पिले जाने के लिए कुछ नहीं है इतना गें फिल जाएंगे ये topic दिमाग में किलियर तो आपका दूसरा sentence आप से कहता है he will not prop this cold blooded mother unless you extract him sternly or strictly वो इस सोची सब्जिगे यत्या की जात नहीं करेगा जब तक तुम इसे सक्ताई से आदेश नहीं दोगे grammar का point क्या है unless कहां रहता है conjunction के गाव में क्या grammatical power है इसके बाद will or not does not, do not, will not इसका प्रियोग नहीं होगा तो किसका प्रियोग होगा आपके present indefinite का और प्रॉप जाच करना इसकी phrasal verb बताइए phrasal verb बताइए जाच करने की जल्दी अब आपका वो कमांडो ट्रेनिंग चालो हो गई आज से प्रॉप की phrasal verb चाहिए मिलको जाच करने की तो प्रॉप की जाच करने की phrasal verb है look into look into प्रॉप ओर तो आपका तलाश करना आपके प्रॉप की जो जाच होगी वो है look into look into कहता है जाच करना look के साथ into आएगा investigate के साथ into नहीं आएगा clear point unless वाला clear अभी वापस repeat करेंगे दिमाग को तेयार रखना वापस उसे भिठने के लिए एक बार जा रहा है वापस call करेंगे तो आपने आज का पहला point पढ़ा unless जो कहता है मैं conjunction के गाह में रहता हूँ मेरा नाम है conjunction मेरी grammatical power है मेरे बाद will नहीं आता है नोट नहीं आता है ना does note आता है ना do note आता है और गलती से क्या 99% लोग इसके साथ note लगाते हैं और मैं आपको दिखा दूगा अच्छे पढ़े लिए लोग unless के साथ और until के साथ note का use करते है unless का आता है कोई भी शक्त के लिए unless आता है आप exam पास नहीं करेगे you will not pass your exam unless you toil जब तक आप करी महनत नहीं करेगे clear अभी वापस आने पर आप मुझे समझाएंगे पूरा का पूरा खखेल एक graph के जरिये एक until का भी पढ़ लेते हैं कैसे I will wait for you wait के साथ 4 आएगा फ्रेंड से याद रखना है I will wait for you at and in इनका मतलब होती है धरमशाला धरमशाला को कहते हैं until का यूज़ करना है until you return जब तक तुम वापस नहीं आ जाओगे आया हुआ कुश्चन है important कर लेना until you return wait के साथ proposition 4 आएगा इसका भाईय अवेट इसके साथ proposition नहीं आता है एक एक बाइप पॉइंट को लेके चलना है अवेट के साथ zero proposition कोई proposition नहीं आता है ना फोर आएगा अवेट जो होगा वो आपका किसी proposition के बिना आएगा return के साथ कभी back नहीं आता है return में back शामिल है return के साथ back नहीं आएगा वापस आना यह superfluous expression कहलाता है यहाँ पर return के साथ back नहीं आएगा और आपका भेट के साथ four आएगा अवेट के साथ four नहीं आएगा I will wait for you I will wait for you कर देना मैं तुमारा इतजार करूँगा एट एडिद धरम शाला पर until you return जब तक तुम वापस तहीं आ जाओगे पूरे sentence में future definite पड़ा simple present पड़ा और क्या पड़ा सबसे important until को पड़ा grammar के part को पड़ा clear चले आगे मुझे ठिस्वर चाहिए मैं फिर कहता हूँ बेर को गर पे दी रिजाने दूगा यही पर सारा कारिकरम खता हूँ चले आगे चलिए नेक्स पॉंट है हमारा फिर आपसे conjunction मिलने आता है जिसका नाम है as soon as as soon as बहुत अच्छा इसका मतलब होगा जैसे ही इसका हिंदी मतलब होगा जैसे ही यह क्या कहता है यह कुछ नहीं कहता है नोर से कानी नहीं है यह कहता है बेरे बाद विल नहीं आएगा बोलोगे future लिखोगे present इसके बाद विल नहीं आएगा एस सून एज और एज एज के मद्ध मिशा पॉजिटिव डिगरी आती है यह कारी आगे पड़िए सूनर नहीं होगा सूनी होगा यह वी काहरी है एस सून एज का मतलब होगा जैसे ही इसके बाद कभी मिल नहीं आएगा बोलोगे फ्यूचर लिखोगे प्रिजेंट आईए गीम खेलते हैं इसके कुछ अच्छी वोक है अब धिमाग भी सीधी इगलीश चल रही है यहां दिक्कतों मेरे को बता देना I will round up you I will round up you as soon as as soon as अच्छी अंग्रेजी पढ़ना सीख लो you lunge at him you lunge at him with a grinded dagger जो आए बताते चलना नहीं आए तो हम अभी इसको solve पर देते हैं कहानी as soon as के पास है सारी कहानी यहां पर आज इसको देखना है हमारा चीफ वेस माइके तो सब बात आ चुके हैं यह है हमारा चीफ वेस बताओ दोस्तों इसकार्ट बताते चलिए I will round up you मैं तुम्हें गिरफ्तार करूँगा मैं तुम्हें गिरफ्तार करूँगा round up तेजल वर्भ है मैं तुम्हें गिरफ्तार करूँगा ऐस सुने जैसे ही तुम उस पर वार करोगे तो उस पर वार करोगे कहां से कहां से वार करवाना है दारदार खंजर से बस अब आप से ट्रेक पकड़ लिया धारदार खंजर से आई विल राउड अप यू एस सून एज यू लंज एट हिम विथे ग्राइडे डैगर रजेक्शन नमबर तीन एस सून एज अभी मैं वापस रिपीट करूँगा बैठे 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 बच्चों की तरह है एस सून एज के बाद विल नहीं आएगा बोलोगे फ्यूचर लि उस पर धारदार तलवार से वार करोगे धारदार खजजर से वार करोगे राउंड अप गिरपतार करना फ्रेजल वर्भ है लंज के साथ प्रपजिशन एट आएगा किसी पे वार करना ग्राइंडेड एग्जेक्टिव है डैगर नाउन है और एस सून एज आज हमारा ग्र कि एविल रेक अप आंसर आप बताएंगे एविल रेक अप एविल रेक अप योवर कि दिमाग में करते हैं जाना कि आंसर क्या आएगा मर्की बिजनिस एस सून एस बिलकुल सही जा रहे हो एस सून एस यूँ इंटिमिडेट इंटिमिडेट या लोकल वर्ड थ्रेटान थ्रेटान हिम अवर्टली अवर्टली का मतलब होगा खुलं खुला ओपली इंटिमिडेट का मतलब है लोगा फुलं खुला इक दम जसे कहते हैं यहां पर आकर ढमकी दे है कि इस बटाहिए भ्यो reacted यल्दी सब एक सार अब तो आप पारंगत होगे अब क्या दिक्कत है पताओ इसका एविल रेक अप यौर मर्की विद्नेश रेक अप क्या मतलब था परदाफाश करना मर्की विद्नेश काला धंदा ब्लैक जो यह अपना कुछ भी नकली की वेशना इत्यादी साइबर मर्की विद्नेश एस सुन एच के पास आजाओ वड़े प्यार से यह विल रेक अप यह आपके काले दंदेगी पोल खोल देगा आप काले दंदेगी पोल खोल देगा एस सुन एस यूँ इंटिमिडेट और फ्रेटन हीं जैसे ही आप उसे धंकी देंगे और लिक खुल अं इंटिमिडेट और फ्रेटन वर्प की फर्स्ट फॉर्म या भी फाइफ को यूज़ करेगा तो ऐस सुन एस कहता है मेरे पास कभी भी आपका जो है प्यूचर नहीं आएगा मेरे बाद बिल तो यूज़ करने की हिमातत ना करें नहीं कुश्चन गलत होकर जाएगा क्लियर तीसरा कंजेक्शन क्लियर ब्रेन भी क्लियर करना है कोपी से कोई लियना देना दी है वो तो ज़िस्टिक फॉर्मिलिटी है जिसको आप कित्ती देर यूज़ करेगे जित्ती देर ज़र्वरत है तो क्लियर यहाँ पर आएए नेक्स चलते हैं राज खोलना किसी के साबने पूल खोल देना पहले इसकी कानी खतब कर दो फिर आगे बढ़ते हैं तो एक दाम था देव धर दरोगा ने सारे लोगों के सामने राज खोल दिया देव धर दरोगा राज खोलना किसी के सामने सिक्रेट खोलना राज खोलना पहला डिस्क्लोज खुलासा कर देना पुलिस के सामें सब कुछ बता दिया, दूसरा डीबंग, तीसरा डाइवल्ज, बड़ा च्छा वर्ण है, एक्जाम में काफी वार आ चुका है, ये आपकी फ्रेज है, ये भी आपकी फ्रेज है, लैट दा कैट आउट ओफ दा बैग, ये को शर्मनाक राज खोल देना, लैट दा कैट आउट ओफ दा बैग, आउट दा बैग ही गर दो दो प्रेपोजिशन नहीं आते, बिल्ली को बैग से बाहर निकालना जैसे किसका अफेर है, और आपने पार् और चोथा और सबसे आखरी, रेक अप और रिवील आपको आता है, रिवील तो आपके लोबे भी आता है, ये लोग साथ आज से के बाद राज खोलना, या पोल खोलना, कोई सा भी आपको यूज़ करना पड़े, आप बड़े अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, देवधर दरोगा ने सारे लोगों के साबने राज खोल दिया, फालतू तरीका, आणू तरीका, उठपटं तरीका, डी फोर डिस्क्लोस, डी फोर डिबंक, डी फोर डाइवल्च, एस फोर स्पिल दा बेंस, जो अभी अभी किया, एल फोर लेंड दा केट, आउट ओप दा बैंक, औ जब इसके बाद भी नहीं आएगा, इसके बाद भी नहीं आएगा, जब कर्जिक्शन के रूप में आएगा, तबruce के बाद भी नहीं आएगा, जब टेंस भी अपना रोल लिबारा था, दोनों को याद कर लेना, तो इसके साथ इसके साथ जब वहाँ पर रोल निमारा था तो इसके साथ ये past definite दोनों को याद रखना आपको दोनों तरीके से past definite और past continuous का use होता है सामाणित है आप कभी जब पांच माच को भी उसकर जाता है वो टेंस का पार्ट है दोड़ों को एक साथ जोड़ दो पास्ट कटिडिवस का प्रियोग होता है वहन जब वहां रहता है तो ये रोल लिभाएगा यहां रहता है तो ये रोल लिभाएगा वेहन के साथ तीर ग्रैमर के पॉइंट मिल रहे है जब ये कंजेक्शन के रूप में आता है तो विल नहीं आएगा इतना सा करना है जब ये वेहन के टेंस के पार्ट में रहता है तो इसके साथ रूप नमबर पाँच फिर वेहन फिर रूप नमबर च्छे या कभी कभी रूप नमबर पाँच वेहन और फिर रूप नमबर पाँच ये मैथेमेटिकल ग्राफ को लिखने ना बस इसके बाहर नहीं जाएंगे याँ वेहन जब कंजेक्शन के रूप में आएगा तो इसके बाद विल नहीं आएगा वेहन जब टेंस वाले पार्ट में रहेगा तो पाँच और पाँच या पाँच और च्छे को यूज़ करेगा तो वेहन के बाद हमारा रूल कहता है कि आपका विल का यूज़ नहीं होगा वेहन जब अजिक्शन में रहेगा तो बिल्कों यूज नहीं करेगा बहन जब टेंस में रहेगा तो रूम नमबर 5 और 6 और रूम नमबर 5 और 5 को यूज करेगा example देखिये इसका बहन का मतलब होगा जब वा पे भी जब था, यहां पे भी जब है इसका वो देखिये कि बेहन का यूज़ देखिए आप विट किनेपिक्टिकल कंसेप्ट के साथ हाइस्ट का मतलब है डाका ही विल कमिट हाइस्ट वो डाका डालेगा जब तुम उसे जबर्दस तरीके से भरकाओगे गोड का मतलब है भरका ना हाइस्ट का मतलब दाका आपका चोथा कर्जेक्शन चल रहा है भेहन की रूप में क्या हुआ क्या हो गया तेरे रखू बड़े आरांज ही विल कमिट हाइस्ट वो दाका डालेगा वेहन यू गोड ही विमेंटली जब आप उसे भरका होगे इस पिर और कम कर देते इस पिर दोप है आप में गोड का मतलब भरकाना विमेंटली का मतलब पुर्जोर कमिस्ठाइद दाका डालना यहाँ पर आपको ग्रेमर देख दी हैं कि वहन का यूज हुआ है एक कज्जेक्शन के रूप में तो इसके बाद वाले वाक्य में क्या नहीं आएगा विल नहीं आएगा पहले वाले वाक्य में विल आएगा वो बोलेगा भी future लिखेगा भी future बाद वाले वाक्य में बोलेगा future लिखेगा present क्यों की grammar ने कह रखा है कि वेन वाले वाक्य में विल का use नहीं होगा he will commit highest वो डाका डालेगा when you go to him जब आप उसे पुरजोर या cdc कहाणी है next आईए एको लिखने है he will pronounce pronounce का मतलब आपको पता है सुनाना he will pronounce capital punishment to him बड़े आराम से in jam-packed code when वो यूज किया क्या विलाएगा क्या विलाएगा नहीं आएगा when you produce when you produce concrete proves against आप grammar को यूज करें बहुत अच्छे सी यूज करेंगे against him बड़े आराम से पढ़ो अर्थ लगाओ grammar को find out करो तो घर में तिदी है कि कुछ सम्मल में आता है करते हैं साथे वो बात करने कुछ तो लगाओ कि आपको वहन पर रख भी आँड़े आँड़े आन सारी दया वे उससे फासी की सजा सुनाएगा सुनाना प्रनाउंस वे उससे फासी की सजा सुनाएगा capital punishment कह लो जब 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 भी आएगा वेहन केवल जब एग जैपेक्ट कोट खचाकच भरे नियाले में अचाकच भरे नियाले में ठीक है वेहन अमारा grammar part वेहन को पकड़े रखो इसको आज इसको रखना की महमान है वेल यू प्रड्यूस कंट्रेट प्रोप अगेस्ट इम कंट्रेट प्रोप का मतलब है फुक्ता समूत प्रड्यूस पेश करना वीवन में है आप तो आपसे गुजरता हुआ सेंटेंस क्या उबीद करता है यह उबीद करता है कि मेरे बाद दिल का यूज नहीं करना है गलती से भी विल मतलगा देना एक सेंटेंस में दो बिल नहीं हो सकते हैं और किसी भी कर्जेक्शन के बाद यानि इफ या वहन या और भी कुछ आए तो उसके बाद विल नहीं आएगा दो जिगए बोलोगे फ्यूचर दोनों जिगए आप फ्यूचर का यूज करोगे दोनों जिगए सेंस फ्यूचर का ही आएगा लेकिन वहन के बाद क्या नहीं बढ़ना है विल को यूज नहीं क पर चुके हैं आप दुबारा पढ़ेगे लेकिन पहले अलगत दाज में पांच्वा जो कंजिक्शन आ रहा है वहन एवर इसका हिद्ली मतलब होता है जब भी जब इससे वाक्य शुरू करते हैं तब इसके साथ सिंपल प्रेजेंट आता है जो आपर तीन चार कोशन कर चुक आते हो पहला रूल जब भी सिंपल प्रेजेंट आएगा जब भी इससे वाक्य शुरू करते हैं यह कर चुके ना आप जब भी आप आते हो फल आते हो जब भी आप उझे फोन करते हो मैं आपका फोन उठा लेता हूं आज कंजिक्शन की रूप में आएगा तो इसके बाद इसके बाद विल नहीं आएगा यही कार्णी इसका वेन आवर का हिंदी मतलब होगा जब भी जब यह कजिक्शन के रूप में आएगा तो इसके बाद विल नहीं आएगा क्यों पे किसका लैंग बिल्श को इंट्रोगेटिव है वह पुश्ण बना रहे हैं दो दो सेटेज लियन वाँ पर बात है दो सेटेज एक प्रिश्ण वांचे रहे हो ना बात है सब्सक्राइब का मतलब होता है साइता करना कि आई विल सकर यू कि इन योवार कि एडवर्सिटी आई विल सकर यू इन योवार्सिटी एडवर्सिटी का मतलब होता है विपत्ती आई विल सकर यू इन योड़र्सिटी गुलाओ इसके कंजिक्शन को दो बाकियों को जोडने वाला बाकिय है वैन एवर वैन एवर मैं तुम्हारी मुसीबत में साहता करूगा वैन एवर यू ग्रैवल बिफोर भी अग्रैवल का मतलब गिड़ गिड़ाना सेंटेस के इसको इसकी कहानी जिन्दा बात पूरी ग्रैवर टिप्स चाहिए कोई दुबारा पढ़ने के जुरत नहीं स्पीड आराम से धीरे-दीरे पढ़ना हैं को आई सकर यू इन यूर एड़र्सिटी वैन एवर इवर ब देता है ऐसे दिए पुरानी चीजों को अपर होच-पोच कर दें ऐसा कुछ भी नहीं है कि कर जेक्शन नमबर पांच में जा रहे हैं आप वैन एवर का यूस करें आप दुबनों सेंटेंट डैसी मेट आप कर चुके हैं डैसी मेट डैस्ट्रॉइस का सिविलर वर्ड है बरबात करना आप बरबात करना आज का कीवर्ड है आज का मेहमान है वैन एवर पहले सेंटेंस में देखिए आई विल सकर यू इद यॉर एड़वर्सिटी मैं आपकी विपत्ति में साहिता करूँगा वैन एवर एक अज्जक्शन है क्योंकि दूसरा वाकि भी आ रहा है वैन एवर यू ग्रैवल विफोर वी जब भी तुम बेरे सांवन गड़ गड़ा ओगे वैन होता तो भी विल नहीं आता बहन एवर ऑन एवर है तो भी विल नहीं आ आएगा वैन एवर जब टेंस में जा यएगा तो अपने बाँ सिंपल प्रिजेंट लेता है वैन एवर conjunction में आएगा तो अपनी GP बदल देता है अपना grammatical power बदल देता है इसके बाद will का use नहीं होगा दूसरा देखिए he will decimate or destroy you वो तुमको बरबाद कर देगा वो तुमें तभा कर देगा whenever you pastor him जब भी तुम उसे परिशान करोगे without any rhyme and reason बिना किसी कारण whenever you pastor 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 परिशान करना तंग करना अकारण without any rhyme and reason को कहते हैं बिना कारण जब भी आप बिना कारण उसे परिशान करोगे तो वो तुम्हें तभा कर देगा बरबाद कर देगा यहाँ पर GP grammatical power जो है whenever के पास है कर्जेक्शन से उठाए को शान पहले तो यह पता करूब आया कहां से कोश्चन आइसे तुपका नहीं कोश्चन कहां से डवलप हुआ है कोश्चन डवलप हुआ है का जीपी रखता है वाई तरह से ग्रेमिटिकल पावर क्या है उसकी ग्रेमिटिकल पावर है इसके बाद कभी भी विलका यूज रही होगा हां बोलेंगे फ्यूचर सेंस मेरा फ्यूचर का रहेगा लेकिन आपको लिखना प्रेजेंट है जब भी तुम मैं आपका फोन उठालूंगा जब भी आप मुझ आप उठाल करेंगे तो भी प्रेजेंट और जब आप उठाल करेंगे तो भी प्रेजेंट इनेफिनेट आज वगर जैक्षण के लिए अभी वापस रिप्यूटिशन पर आते हैं आज की ग्रेमर यहीं खतम होगी और चोट आसा हम वर्क मैं आपको भीजूगा रिटर्ड में रिटर्ड वाली सेंटेंस आप उन्हें बनाना और फिर कल हम आते हैं इसको फिर लिखेंगे कि आपने ग्रेमर कैसी यूज की जिससे आप पारंगत होते चलेंगे जिसने ग्रेमर कर लीना वो उसका प्काम पर्फेक्शन पर है अब आता है हमारा आखरी आज का आखरी क कर्जक्शन सिंस इसका हिंदी मतलब होता है जब से पहला सिंस आपने पढ़ा था टैंस में दूसरा सिंस पढ़ने है कर्जक्शन में से इसके बाद जब सिंस है जिकर्जक्शन के रूप में जब कर्जक्शन के रूप में बड़े आराम से थोरी के लिए कर दिया है रूप में इसका प्रियोग हो इसका प्रियोग हो तो याद रखना है वो तो इसके साथ एक वाक्य यहां पर कोशन बहुत अच्छा वद्धा है हमेशा वद्धा है इसके साथ एक वाक्य में present perfect आएगा present perfect और दूसरा वाक्य पास्ट इंडेफिनेट में आएगा दूसरा वाक्य अभी याद कर लेना आज की grammar आज ही याद होगी पास्ट इंडेफिनेट में आएगा यह grammar का अजीब हो गरीब हो लेजहांवर पास्ट और प्रिजन को साथ मिलाता है पास्ट इंडेफिनेट आएगा यानि mathematical expression में subject सब्जेक्ट प्लस देखो टेंस पड़ा हुआ यह दिस सॉलिड है तो कितना काम में आ रहा है सब्जेक्ट प्लस है जैव प्लस वी थ्री प्लस ऑब्जेक्ट बीच में आज इसके मेहमान को बैठाया सिंस सिंस इसको इंपोर्टेंट प्लस किया सब्जेक्ट प्लस वी टू प्लस ऑब्जेक्ट इसको याद रखना है सिंस जब कंजेक्शन के रूप में आएगा तो एक वाकिये प्रिजेन्ट परफेक्ट से कवर होगा दूसरा वाकिये पास्ट इंडेफिनेट से कवर होगा बहुत याद रखना है या तो ये दोनों देकर ये पूछेगा या दोनों टेंस देकर सिंस पूछेगा या ये दोनों देकर ये पूछता है कोश्चन बनाने की कैपसिटी बहुत अच्छी है कैसे आई है वायर हिम आई है फायर हिम सिंस को बुलाएं सिंस हमारा सेकिन वाला सिंस आ रहा है थर्ड़ से भी बाकी है आई है फायर हिम सिंस ही एमजल इन ओफिस एमजल का मतलब है गबन करना गबन करना फायर का मतलब है नोकरी से निकालना जिसके तीन बड़ किये थे आपने नोकरी से निकालना फायर कहलाएगा जिसके तीन बड़ आपको याद है तो ठीक है नहीं है तो वापस ले लो पहला सैफ को आई है सैफ को नोकरी से निकाला था सेक एक्स और फायर तिप से लिए रखाया आपने बहुत अच्छी बात है आई हाफ फायर ही सिस्टी अमेजल इन होफिज ही है आगया गीवन is abundant opulence to be abundant opulence to be he has given his abundant opulence to be उस्ते मुझे अपनी अथा दोलत दे दी है abundant opulence का मतलब अथा दोलत उस्ते मुझे अपनी अथा दोलत दे दी है सेंस को बुलाओ साथ सेंस आई वर्प की सेकेंड फोग वर्प की सेकेंड फोग फ्लैटर्ड हीं प्लैटर्ड हीं जब से मैंने उसकी चम्चागिरी की थी मैं आपको 5-6 सेंटेज बेजूगा 6 पॉइंट पर इसलिए जुड़े नहीं जुड़ जाना रिटर्ड में आपको ग्रैमर करना आ गया उससे बैटर कोई ऑप्शन होई दी सकता है जिसको रिटर्ड में ग्रैमर खेल खेलना आ गया ना आपको पूरी ग्रैमर रिटर्ड म है तो यहाँ कौंसे वाला तो किसी भी वाकिशन साफने टैंस में पढ़ा एक सिल्स आप यह पर रहे हैं यह सिल्से कजेशन है क्यों दोवाकिये इसके एक लेफ्ट में हैं दूसरा राइट में है सब कुछ मत कर दो यहां पर लिखा तो जब आपका सेंसे कजेशन के प्राणा नहीं हैं, तो उसके साथ left वाला वाक्य present perfect में ही आएगा और दूसरे वाला वाक्य past definite में आएगा, यानि एक वाक्य में hazard V3 का होना जरूरी है, और दूसरे वाक्य में वेतू का होना जरूरी है, एक वाक्य hazard V3 के साथ आएगा और दूसरे वाक्य में वेतू आएगा गफ जब यह सिल्स का जेक्षन के रूप में आएगा एक शिल्स पढ़ा था आपने फॉर वाले वो रूम नमबर चार आठ और बारा में रहता है यह वाला सिल्स का जेक्शन में रहता है यह पूछूगा सब्सक्राइब, I have fired him, मैंने उसे नोकनी से निकाल दिया है, जब से उसे उसने एफिस में गबन किया था, इसकी पैसीव बना फस्टवा लेगी जल्दी, पहले वाले बाट कि इको पैसीव में बोल गया, दिखाऊ, उसे नोकनी से निकाल दिया गया है, पैसीव में भी तो अ बात है इसकी पैसिव होगी इस अबरनेंट ऑफिलेंस जरौत हो तो यह तो अब गेम कहें इसकी पैसिव क्या होगी आइप लेटर नहीं की पैसिव इवाज फ्लेटरड बाई भी यह वो खतरना की इसको प्लेग्राउंट मना दो इसको बैरक प्लेग्राउंट इधर से उदार उदार कहा रे खुद को पता नहीं चला वाजू नहीं चाहिए तो आज का आग्री सीट्ट्रू में आएगा पाश्ट के लिए रिए इसां पर निखेंगा सब्सक्राइगा है प्रेंट्स केलिए हैं मिटा दू सबकुछ पी किताब सब बन कर दो अब पेटादो नहीं लिखा आपकी स्पीड कब लिख ली कि क्या बात है दुबाला लिखो दुबाला लिखो कि आई है था आई हेवट फायड हिम जो भी दिक्त तो बता दिया करो वाई है फायड ही इस तो उपर वाला कर दो ही रेज उपर वाला क्योंगी बोर्ड में कुछ नहीं लिखना है फिर भी बहुत कुछ लिखना है लिखने बाद कोपी किताब बंद कर देना सब और गेम खेलते हैं हमारा माइड फिलिंग सिस्टम से दिमाग भी ले जाते हुए पानी फिलू एक बार बाजा रहा है अर्माद आपका आखरी रूल सिस्ट पे जा रहा है आज हमने एक ग्रेमर के छे रूल पड़े हैं छे को कोपी किताब के बिना रोटीशन भी लेना है तो कि एक्जाम में दस दिर पहले भी आप यदि इसको छोड़ देगे एक्जाम तो कोई असर नहीं आने द दू तो आपने एक आज के छे रूल पड़े छे रूल की ग्रेमर पावर पड़नी है आज चलते हैं के गाहों में परस्ट सेकेंड फॉर्थ फिप सिक्स पहला पड़ा अनलेस दूसरा पड़ा अंटिल तीसरा एज सूर एज चोथा वहन पांचे नंबर पे वहन एवर और यह अपनी नंबरिंग डाल दी आज यह ग्रेमेटिकल पावर डिस्कस करते हैं अलेस का हिद्धी मतलब क्या होगा जब तक नहीं यह अपने आप में क्या सकारात्मक या नकारात्मक इसके बाद क्या नहीं आएगा विल और नॉत यह कप प्रियोग होता है कोई भी शर्त के लिए आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुचेंगे जब तक आप गाड़ी तेज नहीं चलाएंगे आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुचेंगे जब तक आप अपनी गाड़ी तेज नहीं चलाएंगे सेंटेंस मनाओ यू विल नॉट रीच यूर डेस्टिनेशन अन्लेस यू ड्राइव कार फास नॉट और विल दूसरे नमबर पे अंटिल अंटिल और अंलेस में क्या टेक्निकल फरक है वो समय के लिए आता है ये आपका कोई भी शर्ट के लिए आता है वो समय के लिए आता है तिल से भी जोड़ quién pastors तिल अलग है अंटिल अलग है तिल अलग है वो जोगा वो प्रपजिशन है ये आपका कैज्यक्षण है अंटिल समय की शर्ट के लिए आता है क्या कारी कहता है क्या गरेमेटॉटिकल पावर है will or not नहीं आएगा, से वही गारी है जो unless की है, बस ये समय की शर्त के लिए आता है, मैं आपका इतिजार करूँगा ऐसे 11 सेंटेस में, unless हर जगें उपस्तित रहता है हम notes नहीं लिखेंगे जब तक सरम को नहीं पढ़ाएंगे unless sir teach आएगा do not teach, does not teach या will not teach, नहीं आएगा third पर आओ, as soon as क्या हिदी मतलब हुआ जैसे ही, क्या यहाँ पर as soon as लिखा जा सकता है क्या नहीं, as-as के मद्द positive degree आती है, जो एक्जेक्टिव में पढ़ेंगे लेगे लिगे नाज तोड़ा सा introduction as soon as कहां रहता है, इतना सा कलकता स्टेशन पे उत्रूंगा, sentence बनाओ मैं आपको phone बरूगा जैसे ही मैं कलकता स्टेशन पे उत्रूंगा I will call you as soon as as soon as, उत्रो आप कलकता स्टेशन पे उत्रूंगा या तो alight कर लो, alight from alight on, I alight on कलकता स्टेशन या debord भी यूज़ कर सकते हो as soon as, अपने साथ will नहीं अपने को यूज़ करना तो will को यूज़ नहीं आ जाओ वहन, वहन का इत्दी मतलब क्या होगा इसके बाद क्या नहीं आएगा will नहीं आएगा, इसके बाद कौन सा tense use होगा present indefinite इससे पहले वाले में कौन सा tense use होगा future indefinite क्या एक वाक्य में दो will आ सकते हैं क्या नहीं आ सकते, कहा will नहीं आएगा rejection के बाद will नहीं आएगा, जब ये महन tense वाले घर में रहता है, तो कौन सा rule follow करता है left में 5, right में 6 left में 5, right में 5 शलो when, सारी कारी खतम आज, इसकी कारी खतम whenever, इसी के साथ इसी का पडूसी कह सकते हो आप whenever का हिद्धी पतलब क्या होगा जब भी, क्या गरिवेटिकल पावर है आज, इसके बाद will नहीं आएगा इसके बाद will नहीं आएगा मैं आपका फोन नहीं उठाओंगा जब भी आप मुझे फोन करेंगे आप से जब टेंस में आये था ये तो इसके बाद आने वाला वाकि सिंपल प्रेजेंट में ही आएगा जब भी आप मुझे फोन करते हो सर मैं आपका फोन उठा लेता हूँ whenever you call me I pick up your mobile since आया, दूसरे नमबर वाला since, पहला since 4 के साथ ये since कहां रहता है conjunction में, क्या grammatical power है इसके पहले वाला वाक्य है जब के साथ मरकी थर्ड फोब में आएगा present perfect में आएगा और बाद वाला वाक्य बेटू में आएगा, clear आज की grammar अब इसको भी मिटा दू इससे भी खतब भरू कारी अब आजाओ, उसकी खेल पाद पहले नमबर पर क्या है unless, क्या कहता फटा पर टिंग मेंट का rotation, single minute rotation पहला unless, क्या नहीं आएगा below note, नहीं आएगा, दूसरे नमबर क्या नहीं आएगा हमें की शर्द है below note नहीं आएगा, तीसरा नमबर as soon as, क्या नहीं आएगा विल नहीं आएगा जैसे ही बोलोगे future लिखोगे present, चोथे नमबर पर when, when, चुको बत तो धीले में, when के बाद क्या नहीं आएगा जब टेंस में था तो पांच और छे, या पांच और पांच, उदर चले इदर भी आगे, आगे इदर, खिरा जाओ whenever, विल नहीं आएगा क्या नहीं आएगा विल नहीं आएगा, और टेंस में था थो present, indefinite कानी घताम, सेज आपका तीन और पांच तीन, प्लस सेज, प्लस पांच हैज हैव, वे थिरी और आपका भी फोलो, है कोपी किताब की जुरत पहला नमबर, अप सरिफ वो पढ़ेंगे grammar साथ दिमाग में लेना, पहला नमबर unless, दूसरा नमबर तीसरा नमबर है सुने, चोथा नमबर पांचवा नमबर छटा नमबर, grammar parallel, दिमाग में, उल्टा चलो रिवर्स लो, रिवर्स लो, रिवर्स ले मड़ा जो राता है since whenever रहे, चुप चुप कोई, ठाइर since whenever when as soon as, until or unless इंबाकी हुई कि दिए एक्सरसाइज ऐसे खुले को तयार है लेकिन बजाया है कि नहीं आया एक सांस में, तीस सेकिंड में unless, until as soon as when, whenever since, 15 seconds only 15 seconds तो चुप क्या स्पीड ले रखिए इसको कहते हैं, पढ़ना और पढ़ाना अब खेब भेलेगे, स्रिफ पेपर में जो और आया, क्या जो और आया, कुछ से नहीं आया unless, until यह आप चिपकाल होगे, जब शॉट वाजब अपर सब कुछ कर लेगे, तो यह शॉट नोट्स आप अपने स्टेरी रूम में चिपकाए एक अजेक्शन, शॉट नोट एग्जाम से जाते हुए देख लो, रोज चाय पीते हुए देखो, सब्दी कारते हुए देखो, कोई भी चीज करते हुए देखो, यह खतम कहानी, ग्रेमर है, फलाना है, अरे पढ़ाने का तरीका डवलप करो ना, आग लगाने में क्या जो यूज अरे अरे ओना फ्रेंट्स क्लियार, ओन लाइन फ्रेंट्स क्लियार, फोई भी आपको क्वेरी हो, तो आप मुझे मेरे वह सवाज इनले कभी भी आप पूछ सकते हैं, क्योंकि ओनलाइन में जवाब देने में सोड़ी क्लाश डिस्ट्रम होती है, इसलिए आप कर सब्सक्राइब